यहाँ पे ई केवाईसी को लेकर अपडेट यहाँ पे निकल के आ चुका है। अपडेट दो है। पहला अपडेट है कि इसका जो लास्ट डेट है उसको भी बढ़ाए जा चुके हैं। स्पेशली हम बिहार की बात करेंगे कि आपका जो लास्ट डेट है वो कब तक रखे गए हैं। साथ ही साथ यहाँ पे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि घर से बाहर रहते हैं, जिनका अभी तक ई केवाईसी नहीं हुआ है, उनके लिए जो बहुत बड़ा अपडेट यहाँ पे निकल के आया हुआ है, अब उनको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। दोनों अपडेट के बारे में हमने जो है विस्तार से बात करने की कोशिश किया हुआ है, तो प्लीज़ video शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा और video थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो video को लाइक करिएगा। चलिए आज का video शुरू करते हैं। देखिए, मेरे पास Official Notice है जो कि बिहार सरकार के द्वारा इसको जारी किया गया है केवाईसी को लेकर, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि घर से बाहर हैं, वो अपना अभी तक केवाईसी नहीं करवाए हुए हैं, या फिर बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो अभी तक अपना ई केवाईसी किसी भी कारण नहीं करवाए हुए हैं, उनके लिए ये वाला नोटिस यहाँ पे जारी किया गया है। और इसका जो अंतिम तिथि है ना, उसको यहाँ पे विस्तार किया गया है, उसका भी नोटिस अलग है, हम आपको आगे दिखाएंगे, ठीक है। बताया गया है कि देखिए, उच्च न्यायालय के द्वारा जो नई दिल्ली है, सुप्रीम कोर्ट है, उसके द्वारा आदेश दिया गया है कि सभी को जो है ई केवाईसी करना जरूरी है, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि अभी तक अपना ई केवाईसी नहीं करवाए हुए हैं, तो उनको लेकर ये नोटिस जारी किया गया है कि अपना जो ई केवाईसी है ना, ई पॉस मशीन जो होता है, जो कि राशन डीलर के पास होता है, वहाँ जाकर करवा लीजिए। अगर कोई ऑनलाइन के बारे में बताता है तो गलत जानकारी देता है, उसका वीडियोज मत देखिए, क्योंकि ऑनलाइन जो है कहीं से भी केवाईसी आपका नहीं होगा। जब आपका केवाईसी होगा तो पॉस मशीन से ही होने वाला है, जो कि डीलर के पास रहता है, ठीक है। देखिए, इसमें मेंशन किया गया है कि वैसे जो भी लोग हैं, ठीक है, जो कि अन्य राज्य में रह रहे हैं, ठीक है, तो बताया गया है कि अन्य कारण से या फिर आजीविका चलाने के लिए अगर आप दूसरे किसी राज्य में रह रहे हैं तो उन्हें सूचित किया जाता है कि वो राशन कार्डधारियों हेतु ई केवाईसी करने की सुविधा अब पूरे देश में उपलब्ध है। पहले क्या था कि बारह ऐसे राज्य था जहां पे आपको, अ, जो ration card का ekyc है वो करने का अधिकार नहीं था। फिर उसके बाद जो है तीन राज्य में, अ, कर दिया गया है। और अभी देखेंगे तो पूरे देश में यहाँ पे अब लागू हो गया है कि आप कहीं भी रहेंगे, किसी भी राज्य में है, चाहे वो कोलकाता क्यों ना हो, मतलब कि वेस्ट बंगाल क्यों ना हो, या फिर तमिलनाडु क्यों ना हो, या फिर कोई भी राज्य है, वहाँ पे अपना जो ई केवाईसी है ना, जो भी आपके आसपास में जो आपके, अ, राशन डीलर हैं उनके माध्यम से करवा सकते हैं। क्योंकि उन्होंने बताया हुआ है कि अब लाभार्थियों को इस कार्य हेतु अपने मूल राज्य लौटने की आवश्यकता नहीं है। वर्तमान में वो अपने निवास स्थान पर ही जो भी पास के, अ, मतलब डीलर हैं उनके पास जाकर अपना जो ई केवाईसी है उसको करा सकते हैं। यानी कि अब जो है पूरे, अ, देश में जो है कहीं भी आप केवाईसी अपना करवा सकते हैं, क्योंकि अब आपको फैसिलिटी यहाँ पे मिल गया है, ठीक है।
मान लीजिए अगर कोई राशन डीलर है जो आपका केवाईसी नहीं करता है, आनाकानी करता है, तो उस कंडीशन में इन्होंने एक नंबर भी दिया हुआ है, ठीक है। तो इस नंबर पे आपको संपर्क करके, ठीक है, यहाँ पे देखेंगे इन्होंने एक नंबर दिया हुआ है, यहाँ पे शिकायत कर सकते हैं या फिर इस नंबर पे आप शिकायत कर सकते हैं कि मेरे साथ ऐसा प्रॉब्लम है, मेरे जो राशन डीलर है जो हमारे आसपास में है वो मेरा केवाईसी नहीं कर रहे हैं। इस नोटिस को हमने जो है टेलीग्राम पे और जो भी हमारा व्हाट्सएप चैनल है वहाँ पे सेंड कर दिया हुआ है। आधिकारिक तौर पे आप इसको दिखा भी सकते हैं, क्योंकि मैं जो भी जानकारी देता हूँ आधिकारिक तौर पे आपको देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से आपको निकल के आ गया कि अब जो है सभी राज्य में कहीं भी आप हैं वहाँ से अपना जो ई के वाई सी है उसको करा सकते हैं, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये आपका पहला अपडेट हो गया। दूसरा अपडेट देखेंगे तो इन्होंने एक और नोटिस यहाँ पर जारी किया हुआ है, जिसमें बताया हुआ है कि आप सभी को पता ही है कि इसका जो डेट था ना ई के वाई सी करने का, आधार सीडिंग करने का, वो जो है तीस नौ तक ही रखे गए थे। जैसे कि आप सभी को पता ही है, मैंने वीडियो बनाकर आपको बताया था कि जब भी इसका डेट बढ़ेगा या फिर कोई Official Notice आएगा तो आपको हम क्लियर कर देंगे। हालांकि उसमें मैंने आपको हिंट दे ही दिया था कि इकतीस दिसंबर तक आपको मौका मिल सकता है, लेकिन मेरे पास कोई Official Notice नहीं था, इसलिए हमने उसको क्लियर नहीं किया। लेकिन अभी आप देखेंगे तो इन्होंने बताया हुआ है कि अब जो है इकतीस बारह तक अपना जो भी ई के वाई सी है, आधार सीडिंग है, उसको करवा सकते हैं। देखेंगे तो यहाँ पे साफ साफ मेंशन किया गया है कि इकतीस बारह दो हज़ार चौबीस तक अनिवार्य रूप से आप करवा लें, यानी कि कंपलसरी है करवा लें, ठीक है। और इसमें देखेंगे Ration Card के जो प्रत्येक सदस्य हैं ना, उनको यहाँ पे निःशुल्क अपना ई के वाई सी करवाना है, किसी प्रकार की कहीं भी आपको चार्ज नहीं देना है। इन्होंने अभी बताया हुआ है, नीचे यहाँ पे आप देखेंगे तो नोट करने वाली चीज़ें हैं, क्योंकि काफ़ी सारे लोग इसको नोट नहीं करते हैं तो आगे चल के उनको समस्या होता है। बताया गया है कि यदि किसी Ration Card में अंकित किसी भी सदस्य का आधार सीडिंग दिनांक इकतीस बारह दो हज़ार चौबीस तक नहीं की जाएगी तो ऐसे सभी सदस्यों के नाम Ration Card से दिनांक एक एक दो हज़ार पच्चीस यानी कि पहली जनवरी से विलोपित कर दिया जाएगा। विलोपित का मतलब क्या कि उनका नाम वहां पे हट जाएगा, Ration Card आपका रद्द नहीं होगा। इसको मैंने लेकर जानकारी आपको दिया था कि Ration Card आपका रद्द नहीं होगा, केवल उनका नाम जो है वहां से मिटा दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा और उनको आगे की जो भी राशन है वो नहीं मिलेगा। जो सदस्य का ई के वाई सी नहीं होगा, उनका जो यूनिट होता है यानी कि पाँच किलो होता है, वो राशन उनको नहीं मिलेगा क्योंकि उनका नाम कार्ड में नहीं रहेगा, विलोपित हो जाएगा, ठीक है। तो आपको जो है एक जनवरी दो हज़ार चौबीस से पच्चीस से पहले आपको जो ये सारे काम है करवा लेने हैं। और आप कहीं भी है, दूसरे भी किसी राज्य में है तो वहाँ पे आप पता करिए, क्योंकि मैंने आपको Official Notice के माध्यम से जानकारी दिया हुआ है। कई बार जो है लोग आनाकानी करते हैं, नहीं करते हैं, तो एक बार उनको ये नोटिस दिखाइए, और नहीं तो यहाँ पे जो भी नंबर दिया गया है उस नंबर पे आप कंप्लेन करिए, कहीं ना कहीं आपका कुछ यहाँ पे हो सकता है, ठीक है। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है पूरी जानकारी आपके साथ शेयर कर दिया कि Ration Card का आपका ई के वाई सी नहीं हुआ है तो इकतीस दिसंबर 2024 से पहले अपना ई के वाई सी करवा सकते हैं, क्योंकि इसका जो डेट है उसको बढ़ा दिया गया है। और साथ ही साथ अगर आप दूसरे राज्य में रह रहे हैं, किसी भी राज्य में रह रहे हैं, तो आपका जो ई के वाई सी है वहाँ से हो जाएगा, आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। अगर नहीं होता है तो फिर छठ दीपावली में आप आइएगा घर, तो घर पे भी करवा सकते हैं। मैंने पूरी जानकारी बताया, फिर भी आपके मन में कोई भी सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं।